Hello doston, अगर आप बाल झड़ने की समस्या से परेशान हैं, आपका बाल बिल्कुल भी बढ़ता नहीं है, ग्रोथ नहीं करता है, बाल हमेशा आपका फ्रीजी रहता है, रूखा सूखा रहता है, शैम्पू करने के दूसरे दिन ही आपका बाल रूखा सूखा हो जाता है, उलझ जाता है, बालों में डैंड्रफ है, बाल बहुत तेज़ी से झड़ रहा है, तो इस video को आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस video में मैं बहुत ही कमाल का एक home remedy शेयर करने वाली हूँ, जिसको इस्तेमाल करने से आपका बाल का झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएगा और बाल आपका तेज़ी से बढ़ेगा, दस गुना तेज़ी से आपके बालों का ग्रोथ होगा। बाल में डैंड्रफ है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, सर के स्कल्प पर कोई भी इन्फेक्शन है, इचिंग होता है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर समय से पहले आपका बाल सफ़ेद हो रहा है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस रेमेडी को आप इस्तेमाल करिए, जो आपका बाल सफ़ेद हो गया है धीरे धीरे बिल्कुल काले हो जाएंगे, बिना कोई डाई लगाए हुए, बिना केमिकल के। बस इस रेमेडी को आपको इस्तेमाल करना है, आपका सारे सफ़ेद बाल काले हो जाएंगे। और जहाँ से बहुत ज़्यादा बाल झड़ गया है वहाँ स्किन दिखता है तो वहाँ पर आपका नया बाल उगना शुरू हो जाएगा। न्यू हेयर ग्रोथ के लिए ये home remedy बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए बस आपको क्या करना है, सरसों लेना है। सरसों दो तरह का मिलता है दोस्तों, एक इस तरीके का काला सरसों मिलता है और एक पीला रंग का सरसों होता है। तो आपके घर में जो भी सरसों अवेलेबल होगा, काला सरसों हो या पीला सरसों हो, कोई भी आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर काला सरसों लिया है। जैसा कि हम सभी जानते हैं दोस्तों, सरसों का जो तेल होता है हमारे बालों को काला करने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, बालों को झड़ने से रोकता है और बालों को मजबूत बनाता है। तो इस home remedy में आपको सरसों का तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, जो साबुत सरसों होता है उसका इस्तेमाल करना है। आपके घर में जो भी सरसों हो आप उसे ले सकते हैं। बस एक चम्मच सरसों लेना है आपको, उसे खलबट्टा में कूट लेना है। आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी कर सकते हैं। दरदरा करना है, बिल्कुल पाउडर इसे नहीं बनाना है, हल्का सा इसे कूट करके दरदरा करना है। जिस तरीके से मैं यहाँ कर रही हूँ आप देख सकते हैं। मैंने एक चम्मच यहाँ सरसों ले लिया है। अब मैं इसे कूट लेती हूँ। सरसों के इस्तेमाल से आपके बालों में जो रिजल्ट मिलेगा दोस्तों, आप देख करके हैरान हो जाइएगा। आपके बालों में जो भी प्रॉब्लम है, बाल आपका झड़ रहा है बिल्कुल ठीक हो जाएगा और बाल आपका मजबूत हो जाएगा, शाइनी और सिल्की हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको सरसों को कूट लेना है, ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है, बस मोटा ही दरदरा इसे कूट लेना है। अब इसके बाद आपको लेना है कच्चा चावल, जिसे अरवा चावल कहते हैं। जो कांचा चावल होता है दोस्तों, एक पका हुआ चावल होता है जिसे धान को पका करके बनाया जाता है, तो उस चावल को आपको इस्तेमाल नहीं करना है। जो कच्चा चावल होता है जिसे अरवा चावल कहते हैं, उस चावल का इस्तेमाल करना है। और ये जो चावल होता है दोस्तों, चावल हमारे बालों के लिए और स्किन के लिए दोनों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दो चम्मच आपको चावल लेना है। चावल का पानी इस्तेमाल करने से दोस्तों आपका बाल इतना तेज़ी से बढ़ेगा, इतना तेज़ी से बालों का ग्रोथ होगा कि आप देख करके हैरान हो जाइएगा। जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो इसका रिजल्ट खुद ब खुद आप देख पाएंगे। इसके बाद आपको लेना है एक चम्मच मेथी दाना का पाउडर। जिस तरीके से मैंने सरसों को कूट करके दरदरा पाउडर बना लिया है, उसी तरीके से आपको साबुत मेथी दाना को खलबट्टे में डाल करके या मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके हल्का सा दरदरा कर लेना है और एक चम्मच इसमें ले लेना है। अब इसमें एक गिलास आपको पानी डालना है। पानी का क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। आपके बालों का जो लंबाई है, जितने बालों का आपका लेंथ है या जितना बाल आपका घना है, उसी के अनुसार इसमें आपको पानी डाल लेना है। आपको लगे कि पानी कम हो जाएगा तो इसमें और पानी ऐड कर सकते हैं। अब इन चीज़ों को पानी में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और आपको गैस का फ्लेम जला करके इस पतीलों को गैस पर रख देना है। इसे तब तक आपको उबालना है जब तक इसमें जो चावल है आधा पक न जाए। आपको चावल को ज़्यादा नहीं पकाना है, बस आधा ये पक जाए, चावल का जो दाना है थोड़ा बड़ा बड़ा हो जाए, बस गैस का फ्लेम आपको बंद कर देना है। ज़्यादा टाइम आपका लगने वाला नहीं है, बस पाँच से सात मिनट में ये होम रेमडी बन करके तैयार हो जाएगा। और इससे जो पानी आपको मिलने वाला है दोस्तों, ये पानी जो है आपके बालों के लिए आप समझिए बिल्कुल वरदान है, अमृत है। आपके बालों में जो भी समस्याएं हैं बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और जिनका बाल बिल्कुल भी बढ़ता नहीं है, हमेशा रूखा सूखा होता है, उनके लिए तो ये चीज़ बिल्कुल अमृत है। बाल इतना तेज़ी से बढ़ेगा कि कटवाते कटवाते आप परेशान हो जाइएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चावल फिफ्टी परसेंट पक गया है। जब ये आधा चावल पक जाएगा तब आपको गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसे ठंडा होने देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसे छलनी की सहायता से आपको छान लेना है। इसमें जो पानी है, वाटर है, इसी का इस्तेमाल करना है। किस तरीके से इसे आपको इस्तेमाल करना है ये भी मैं वीडियो में आगे बताऊंगी। इसे दो तीन तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई सा भी तरीका से आप इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा बराबर ही मिलने वाला है। इसे उबालते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है, चावल को आपको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। जब चावल आधा पक जाए तब आपको गैस का फ्लेम बंद कर देना है। अगर आप चावल को ज़्यादा पका देंगे तो ये जो पानी आपको मिलेगा, ये पानी थोड़ी देर के बाद जम जाएगा तो इसे लगाने में आपको परेशानी हो सकता है, तो इसीलिए आपको इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। आधा चावल पक जाएगा तब गैस का फ्लेम आपको बंद कर देना है। सप्ताह में कम से कम दो बार अपने बालों में इसे आपको लगाना है और इसे जिस दिन आपको लगाना है उसी दिन बनाना है। ऐसा नहीं है कि एक दिन बना लिए और दो चार दिन इसे आप इस्तेमाल करने, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। जिस दिन आपको लगाना है उसी दिन इस होम रेमेडी को बनाइए और ठंडा होने के बाद तुरंत ही बालों में लगा लीजिए। लगाने के बाद आपको कम से कम एक से दो घंटे अपने बालों में इसे रखना है। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से धो देना है, शैम्पू नहीं करना है, केवल पानी से धो लेना है। यहाँ पर एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी दोस्तों, अगर अपने बालों को आप हेल्दी रखना चाहते हैं, सिल्की और शाइनी बनाना चाहते हैं, बालों को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप सप्ताह में एक बार, कम से कम एक बार बालों में तेल ज़रूर लगाइएगा। तेल हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, लेकिन आजकल हम लोग क्या करते हैं, बालों में तेल बिल्कुल भी नहीं लगाते हैं, जिसके वजह से बाल हमेशा हमारा रूखा सूखा हो जाता है, बाल झड़ने लगता है, समय से पहले हमारा बाल सफ़ेद होने लगता है। अब इस होम रेमेडी को लगाने के लिए आपको क्या करना है, इस तरीके का जो स्प्रे बोतल होता है, अगर आपके घर में इस तरीके का कोई भी स्प्रे बोतल है तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बालों के जड़ में इस होम रेमेडी को स्प्रे कर लीजिए, ये जो पानी है इसे स्प्रे कर लीजिए बालों के जड़ में और बाद में हाथों से उंगली से मालिश कर लीजिए। जड़ में करने के बाद आपको बालों का जो लंबाई है, जो लेंथ है, उसमें भी स्प्रे करना है। इस पानी को अच्छी तरीके से लगा लेना है। अगर इस तरीके का स्प्रे बोतल आपके घर में नहीं है तो कोई बात नहीं है, आपको क्या करना है, रुई ले लेना है, कॉटन ले लेना है। रुई को इस तरीके से आप बॉल बना लीजिए और इस पानी में इस तरीके से डुबा लीजिए, डिप कर लीजिए और बाल के जड़ में इस तरीके से आपको लगा लेना है। बाल के जड़ में लगाने के बाद उंगली से आपको दो मिनट तीन मिनट मालिश कर लेना है। उसके बाद बाल का जो लंबाई है, लेंथ है, उसमें भी हाथों से आप लगा लीजिए। तो ये दो तरीका मैंने आपको बताया है लगाने के लिए। एक तरीका और मैं बताती हूँ, जो भी आप शैम्पू इस्तेमाल करते हैं इस पानी में आप शैम्पू को ऐड कर लीजिए, शैम्पू को इसमें मिला लीजिए और जिस तरीके से बालों में शैम्पू करते हैं उसी तरीके से इसे लगा करके बालों में शैम्पू कर लीजिए और पानी से धो लीजिए। दोस्तों एक बार इस होम रेमेडी को आप इस्तेमाल ज़रूर करिएगा, मुझे पूरा उम्मीद है इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि ये आजमाया हुआ नुस्खा है। जो भी मैं आप लोगों को जानकारी देती हूँ, नुस्खा देती हूँ, आजमाया हुआ होता है, तो एक बार इसे ट्राई करिएगा और थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसी तरीके की और हेल्पफुल जानकारी के लिए, हेल्थ टिप्स के लिए, ब्यूटी टिप्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को क्लिक करके उसे ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।